Hello everyone, welcome back to your own channel Study World of Vidya. अगर आप लोगों का भी आने वाले दिनों में Delhi Police Constable का एग्ज़ाम है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं हर एक चीज़ को बारीकी से डिस्कस करूंगी कि आप लोगों को लास्ट टाइम पर क्या पढ़ना है, क्या स्ट्रेटजी अपनानी है और किस सब्जेक्ट पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है, जिससे कि आप लोग अपना स्कोर सेफ रख पाएँ और आप लोगों को दोबारा इस एग्ज़ाम को देने की ज़रूरत ना पड़े, आप लोग पहली बार में ही सिलेक्शन ले लें। तो यहाँ थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं सिलेबस को। अगर आप लोग एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो सिलेबस पता ही होगा। अब आप लोग सोचेंगे मैं आप लोगों को सिलेबस क्यों बता रही हूँ। मैं यहाँ पर आपको सिलेबस नहीं बता रही, मैं यहाँ पर ये बताऊंगी कि आप लोगों को किस सब्जेक्ट पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है। तो ये जो आपकी मैथ्स और रीजनिंग है वो आती है आप लोगों की 40 मार्क्स की, और कंप्यूटर है वो आता है 10 मार्क्स का, और जीके जीएस सीए ये आती है आपकी 50 मार्क्स की। अब आप लोगों को किस सब्जेक्ट पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है वो है आपके मैथ्स और रीजनिंग। क्यों? क्योंकि ये जो होते हैं वो मेंटल एबिलिटी पर बेस्ड होते हैं, आपकी कैलकुलेशन पर बेस्ड होते हैं, जिन्हें आप रॉन्ग नहीं करते हैं। जो आपके 40 मार्क्स का आ रहा है उसमें आप लोगों को कम से कम 30 मार्क्स का करके आना है मैथ्स और रीजनिंग। मैथ्स और रीजनिंग अगर आप लोग 38 मार्क्स की करके आते हैं तो आप लोगों का स्कोर सेफ रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। नेक्स्ट आता है आपका कंप्यूटर। कंप्यूटर कितने मार्क्स का आ रहा है? 10 मार्क्स का। और 10 मार्क्स में से अगर आप लोगों ने थोड़ा सा भी कंप्यूटर पढ़ लिया होगा तो आप लोग आराम से 6 से 7 क्वेश्चन कर देंगे। मान लो 6 से 7 क्वेश्चन भी नहीं करते हो तो 5 से 6 क्वेश्चन तो कर ही दोगे, ये आप लोगों के कहीं भी नहीं गए हैं। आराम से आप लोग 5 से 6 क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो अगर थोड़ा सा भी आपने कंप्यूटर पढ़ रखा है तो। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आते हैं जीके, जीएस और सीए। ये जो सीए आपकी, ये आप लोगों की लास्ट अगस्त मंथ तक की आ रही है। मैंने यहाँ पर देखा था जो शशि थरूर ने एक बुक लिखी थी वन अरेंज्ड मर्डर, ये पुस्तक लिखी गई थी, ये इनके द्वारा लॉन्च की गई थी 7 अगस्त 2020 को। ये लास्ट अगस्त तक की करंट अफेयर आ रही है। तो आप लोग जीके जीएस में कितना पढ़ेंगे ये बता दीजिए। जब भी आप लोग एनालिसिस देखते हैं तो उसमें घबरा जाते हैं कि ये तो नया टॉपिक आ गया और नया टॉपिक आ गया, तो उसके चक्कर में आप लोग क्या करते हैं कि जो आपको आता है उसे छोड़कर और नए टॉपिक को पढ़ना शुरू कर देते हैं। आप लोगों को नए टॉपिक को नहीं पढ़ना है, आप लोगों को सबसे ज़्यादा मैथ्स और रीजनिंग पर फोकस करना है, ठीक है। और जीके जीएस में जो क्वेश्चंस बन रहे हैं आप लोगों के, वो 25 से 30 क्वेश्चन वो बहुत आसान आ रहे हैं। और जो कल एग्ज़ाम हुआ है 28 नवंबर को, उसकी थर्ड शिफ्ट की जीके जो आई है वो बहुत ही ज़्यादा ईजी लेवल पर आई है। इजी लेवल रहा था तो आप लोग 25 से 30 क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते हैं। अब सपोज़ कीजिए आपने 38 क्वेश्चन इसमें सॉल्व कर लिए और वहाँ आप लोगों ने 30 क्वेश्चन सॉल्व करके आए हैं, 30 से 35 के आराम से आप लोग स्कोर कर लेंगे। आप लोगों को जो स्कोर सेफ रखना है वो रखना है 78 से 80 के समथिंग। अभी तक आप लोगों का इतना ही कट ऑफ जा रहा है तो आपको 70 से 80 के बीच में स्कोर करके ही आना है। अगर आप लोग इससे ज़्यादा करके आते हैं तो आप लोगों के लिए बेटर अपॉर्चुनिटी होगी। अब आप लोगों को मैथ, ये जो कंप्यूटर है, अगर आप लोग लास्ट टाइम पर भी एक क्लास देख लेते हैं तो आप लोग बेटर स्कोर कर पाएंगे। मैं सजेस्ट करूंगी एक अध्ययन मंत्रा करके चैनल है, वहाँ पर कंप्यूटर की क्लासेस पड़ी हुई हैं, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से सर ने एक्सप्लेन कर रखा है। अगर आप लोग उस वीडियो को देख लेते हैं, वो वीडियो लग-, लगभग 2 से 3 घंटे की है, तो आप लोग यहाँ पर 5 से 6 नहीं 7 से 8 क्वेश्चन सॉल्व करके आएंगे 10 में से। मैं गारंटी देती हूँ बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने एक्सप्लेन किया है। अब आप लोगों का सीए का तो मान लीजिए कहीं से भी उठाकर दे सकते हैं, लेकिन जीके जीएस एक ऐसा टॉपिक आ रहा है जिसमें कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स आ रहे हैं जिसको अगर आप पढ़ सकते हैं तो आप लोग ज़्यादा अच्छा स्कोर करके आ पाएंगे। सीए में क्या है आप लोगों का, सीए जो आ रही है वो आ रही है आपकी 10 से 12 और 14 नंबर की सीए बन रही है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि आप लोगों को जीके जीएस और सीए में कौन-कौन से टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ना है। तो यहाँ पर जो जी, स्टैटिक जीके है आप लोगों की, वो आ रही है आपकी 7 से 8 नंबर की, तो आप लोगों को स्टैटिक जीके को अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। नेक्स्ट आपका है जो स्पोर्ट्स है, स्पोर्ट्स, बुक्स, ऑथर और इन्वेंशन से रिलेटेड जो क्वेश्चंस बन रहे हैं वो बन रहे हैं 2 से 3 क्वेश्चन। बायोलॉजी से जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो आ रहे हैं 3 से 4 और 2 से 3 क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपका केमिस्ट्री। केमिस्ट्री से आपके जो क्वेश्चन बन रहे हैं वो बन रहे हैं 2 से 3। और फिजिक्स के आप लोगों के ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बन रहे, मात्र के लिए 1 या 2 क्वेश्चन, 2 भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 1 क्वेश्चन बन रहा है। नेक्स्ट है आपका इकोनॉमिक। इकोनॉमिक में जो आपके बन रहे हैं वो 3 से 4 नंबर बन रहे हैं। नेक्स्ट है पॉलिटी। पॉलिटी में आप लोगों के 4 से 5 क्वेश्चन बन रहे हैं। और यहाँ पर बात कर लेते हैं ज्योग्राफी। ज्योग्राफी से आप लोगों के 3 से 5 क्वेश्चन बन रहे हैं। तो आप लोग यहाँ डिसाइड कर सकते हैं कि ज़्यादा क्वेश्चन किससे बन रहे हैं। स्टैटिक जीके से बन रहे हैं आप लोगों के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन, इकोनॉमी से बन रहे हैं और पॉलिटी से बन रहे हैं। अब यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, जो भी टीचर्स एनालिसिस करवा रहे हैं उनकी वीडियोस को जाके देखना है, क्योंकि वो लोग एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी साथ में कवर करते हैं और वहीं से आप लोगों के काफ़ी सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं। जैसे उन्होंने बताया नीति आयोग के बारे में, अब नीति आयोग के बारे में उन्होंने पूरी जानकारी दे दी, तो हो सकता है इस शिफ्ट में पूछा है नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या है, नेक्स्ट शिफ्ट में पूछ ले कि ये कब लॉन्च हुआ था, इसके बारे में ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो आप लोगों को एनालिसिस को ध्यान से देखना है, कुछ क्वेश्चंस तो रिपीट भी हो रहे हैं, तो आप लोगों को इन चीज़ों का ध्यान रखना है। करंट अफेयर्स के आप लोग वीडियो देख लें थोड़ा सा, दो से तीन वीडियो जो जिन्होंने लास्ट टू से थ्री मंथ की करा रखी है, तो आप लोगों का सिलेक्शन कहीं नहीं गया है। आप लोग आराम से 80 टू 82 स्कोर कर सकते हैं, 80 से लेकर 82 स्कोर कर सकते हैं और यही आपका सेफ स्कोर है। आई होप आप लोगों को ये समझ आ गया होगा कि आप लोगों को कौन से टॉपिक पर ज़्यादा ध्यान देना है, किस सब्जेक्ट पर देना है, मैथ्स और रीजनिंग पर, क्योंकि वो आपकी रॉन्ग नहीं होगी। लेकिन जो जीके जीएस है उनमें आप लोगों के क्वेश्चंस रॉन्ग हो सकते हैं, क्योंकि अगर कोई न्यू टॉपिक से क्वेश्चन उठ के आ गया तो वहाँ आपको दिक्कत हो सकती है, लेकिन जो रीजनिंग और मैथ्स है वो आपको धोखा नहीं देने वाले हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को यही तरीका अपनाना है। एक और चीज़, आप लोग सोच रहे होंगे कि हमें शुरुआत कहाँ से करनी है, किस मतलब कौन सा पोर्शन सबसे पहले कवर करना है, तो आप लोगों को वो सब्जेक्ट कवर पहले करना है जो जिसमें आप ज़्यादा अच्छे हैं। जैसे आपकी जीके अच्छी है तो सबसे पहले जीके कर लीजिए, अगर कंप्यूटर अच्छा है, कंप्यूटर दस दस मार्क का आ रहा है केवल, तो उसको सॉल्व कर लीजिए, और बाद में आपका रह जाता है मैथ्स रीजनिंग, तो उसको लास्ट में सॉल्व कर लीजिए। मतलब आप जिस सब्जेक्ट में ज़्यादा अच्छे हैं उसी को आपको सबसे पहले कवर करना है, क्योंकि क्या होता है कि अगर हम उसे पहले कवर नहीं करते हैं तो हमें घबराहट होने लगती है कि हमें हमारा जो पेपर है ये तो क्वेश्चन हमें आ ही नहीं रहे, अगर हम सीक्वेंस वाइज चलते हैं तो। इसीलिए जो आपको सबसे पहले अच्छा लगे, जो आपको आता हो, उसे ही सॉल्व करिएगा। यहाँ सिर्फ और सिर्फ मेरी यही स्ट्रेटेजी थी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.